हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं Firoz technical Suhel YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में आप लोगों को मैं दिखाऊंगा इलेक्ट्रिक केटल का और mixer grinder का spare parts. मतलब spare parts तो दिखाऊंगा दिखाऊंगा, लेकिन क्या रेट में क्या आइटम मुझे मिला है ये भी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। मतलब wholesale price भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा मैं इलेक्ट्रिक केटल के spare parts के और mixer grinder के spare parts के। और आपको एक कॉन्टैक्ट नंबर भी दूंगा मैं, जहां से आप ये ऑर्डर बुक कर सकते हो, मतलब माल मंगा सकते हो। वीडियो बहुत ही अच्छी है और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है। दोस्तों, अगर आपने हमारे इस नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सपोर्ट करें और हमारे इस नए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको इस चैनल पर भी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहेंगी। देखिए, ये mixer grinder का कपलर है। ये कपलर आपको मिल जाता है होलसेल में दो सौ अस्सी रुपये का, तीन सौ रुपये का, अगर पूरा डब्बा लेते हैं तब। ये जो आप mixer grinder के जार देख रहे हैं, जार का तो ऐसे आप प्राइस में आपको बता दूँ अस्सी रुपये का है, नब्बे का है, सौ का है, लेकिन मैं सच्चाई बताता हूँ दोस्तों इसकी। दोस्तों मैं आपको इसका रियल प्राइस बताता हूँ। जार का प्राइस उसकी क्वालिटी के ऊपर डिपेंड होता है, कौन सा बुश लगा है, कौन सा ब्लेड लगा है, कैसी क्वालिटी की स्टील है, इन सभी चीज़ों के ऊपर उसका प्राइस डिपेंड होता है। वैसे नॉर्मल wholesale market में नब्बे रुपये से जार की स्टार्टिंग हो जाती है चटनी जार की। उसके बाद में आप 120 का, 130 का, यहाँ तक कि कई दुकान वाले या कई कंपनी मतलब कहें कि जो अच्छा माल प्रोवाइड करते हैं दुकान वाले सेलर, वो आपको 170 या 190 रुपये का भी चटनी जार देते हैं। लेकिन उसकी क्वालिटी भी दोस्तों एक नंबर जेन्युइन क्वालिटी होती है। ये देखिए, ये एक्स्ट्रा लार्ज साइज़ का ब्लेड है, मतलब एक्सेल ब्लेड बोल सकते हैं। ये जो कमर्शियल mixer grinder आता है उसका ब्लेड है। ये ब्लेड आपको होलसेल में मिलता है बाईस रुपये का, तेईस रुपये का। दोस्तों जो आपको ये रेड कलर के कैप दिख रहे हैं, ये सारे उन्हीं जार के कैप है जो मैंने अभी आपको वीडियो में दिखाया था। जार के साथ में कैप मिलता है। ये जार भी हमारे अच्छी क्वालिटी के हैं। जो मैंने ये जार मंगाया है ये मुझे पड़ा है करीब 110 या 15 रुपये का। अब हम दिखाते हैं आपको आर्मेचर। दोस्तों आर्मेचर का मैं प्राइस बता देता हूँ। हमारे पास पे छः से सात मॉडल के आर्मेचर हैं। वैसे आर्मेचर की प्रॉपर वीडियो हमने अपने यूट्यूब चैनल firoz electrical पे डाली है, आप वहां से जाके आर्मेचर के रेट भी जान सकते हो और वो प्रॉपर वीडियो देख सकते हो कि रेगुलर में कौन-कौन से वाले आर्मेचर लगते हैं। इस वीडियो में आपको मैं इनका रनिंग प्राइस बता देता हूँ। एक सौ नब्बे रुपये से एक सौ नब्बे रुपये से आर्मेचर का प्राइस स्टार्ट हो जाता है। फिर आपको मिलता है 210 का, 220 का, 200 का, 230 का, कोई कोई 260 का। इसी के अंदर कोई कोई ऐसा आर्मेचर है दोस्तों जो 260-70 का आया है मुझे। उस वीडियो में मैंने आपको क्लियर दिखाया है, वो वीडियो आप जाके ज़रूर देखो। वैसे नॉर्मल आर्मेचर आप मान लो 230 या 240 रुपये का आपको मिलता है, फिर आप लगा के कस्टमर से साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये ले सकते हो। दोस्तों आर्मेचर के बाद में मैं आपको दिखाऊंगा इलेक्ट्रिक केटल के मेल और फीमेल। मैं फटाफट ये सारे आर्मेचर हटा देता हूँ ताकि दिखाने में आसानी हो। मेल फीमेल जो है ये आप देख रहे हैं इस वीडियो में इलेक्ट्रिक केटल के, ये दिखाता हूँ मैं डब्बा खोल के।
ये मैं लाया था सौ सेट। सौ सेट जब मैं लेके आया था तब मुझे ये फीमेल और मेल दोनों का सेट जो है सेट ही मिलता है वहाँ पर। अगर आप अलग अलग लोगे तो औने पौने रेट बताते हैं कि अगर आप पूरा सेट नहीं लेते हो तो वहाँ पर ये लोग आपको महंगा लगाते हैं। अगर पूरा सेट मेल फीमेल का लेते हो तब सस्ता लग जाता है। ये स्विच आप जो देख रहे हो, ये वाला स्विच आपको होलसेल में मिलता है। इलेक्ट्रिक केटल का स्विच आपको छब्बीस रुपये का, अट्ठाईस का, तीस का। इसके बाद में आप पैकिंग कर सकते हो इसकी पन्नी में और अपने हिसाब से रेट लेके बेच सकते हो। ये मैं वहाँ का प्राइस बता रहा हूँ, आप जो जाओगे उसका खर्चा, ट्रांसपोर्ट का खर्चे से कोई मतलब नहीं है इसका। तो जो मेल फीमेल है ये आपको मिल जाता है होलसेल में अस्सी रुपये का, सेवेंटी नाइन का, सेवेंटी एट का सेट, मतलब सेवेंटी नाइन का, सेवेंटी एट का ये आपको होलसेल में सेट मिल जाता है। उसके बाद में आपका ट्रांसपोर्ट वगैरह का आपका जाने का खर्चा इससे हटा के है। इस वीडियो में मैंने आपको इन सारी चीज़ों के रेट बता दिए हैं। दोस्तों इस पे भी मैं काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड करता रहा हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है हमें सपोर्ट करें और हमारे इस नए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलें मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ में।